हलो फ्रेंट्स नमास्ते वेलकम बैक तो दो चैनल स्वागत है आपका इस चैनल पे जहां हम लोग आपके साथ रिविव शेयर करते हैं ऑनलाइन पचेज़ प्रड़क्स के जो मैंने अपने ऑनलाइन पचेजिंग की है उसके बारे में मैं आपके साथ अपने ऑनेस्ट रिव हैं क्या है और यह विडियो आज की होने वाली है जैसका आप डाइचल देखकर समाझ ही गह होंगे नाइटसूट्स के बारे में तो मैंने एमज़न नाइटसूट्स परच 사용 की हैं जो फुल-स्लिपつ नाइटसूट्स हैं और फुल-स्लिपت नाइटसूट्सूट्स ॉम- यह मैं बात करी हूँ तो वो भी मुझे बहुत मुश्किल से मिला था इवन उसका साइज भी काफी बढ़ा था तो मुझे उसको आल्टर करवाना पड़ा था क्योंकि मुझे फूल स्वीप ही चाहिए था तो में को बड़ा साइज होने के पावजूद भी उसको लेना पड़ और यह जो ब्रैंड है इसके नाइस्टूट्स मैं वैसे भी यूज कर चुकी हूँ इस ब्रैंड से मैंने लास्ट येर ली समर के लिए दो नाइस्टूट्स पचेज की ए थे तो वो मेरे काफी अच्छे चले थे तो अब भी आपके सामने हैं ये जो बहुती ब्रैंड से नाइस्टूट्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का वोक है इनके उपर इसके आप इस तरहीं ब्रैंड सीफ हुआ है वो भी मैं आपको दिखा दूँगे बैक स्ट्रीम पर तो ये 6.68 रुपीज पर मुझे रिसीफ हुए है 6.68 रुपीज इन पर नोने मेंशन किया है ये 6.99 रुपीज के हैं I don't know किस हिसाब से नोने इस पर मेंशन किया होगा मुझे ये एक बार से चेक कना पड़ेगा कि मैंने कितना पे किया और यहां पर कितना है बली में बचले बचले नाइट सूट के तरफ ये नमारा के फॉर्स के है ये ये डचिस ब्रैंड के हैं इसके मैंने पहले भी नाइट सूट यूस हैं उन लग भी बना की दूँगी बट वो फूल सीव नहीं थे लॉंग लेंथ में ही थे इस तरह के नाइट सूट में मैं थोड़ा सा कमफटेबल जादा इसले दिल करती हूं क्यूंकि इनकी लेंथ भी काफी जादा होती है इनो जिस तरीके से हम सूट वेयर करते हैं उसी तरीके से तो अगर आप याप थो पहनना पसंद नहीं करती हैं उनके लिए बहुत अच्छी इंवेस्टमेट इस तरह की रहती है और समर्स के लिए मैं कहूं कि टैनिंग से बचने के लिए स्लीवस आर मस्ट तो इसमें स्लीवस मुझे अवलेबल हैं और मैंने काफी ढूना मगर फूल स्लीवस नहीं मिल रह है कि मतलब इसको मैं पहन के आप एजीली आराम से अगर आपको अपने बच्चे को स्कूल डॉप करना है या लाना है या कुछ भी तो इसको पहन के हम बाहर भी आराम से निकल पाएंगे तो मतलब मैं कमफटेबल फील करती हूं इस तरह की क्लोधिं में तो यह आप देख स बात है बट आप इसके लिए लुक देख सकते हैं कितना सुन्दर देखने में लग रहा है इनी टेख सकते हैं बहुत ब्यूटिफुल है मैं इस वाले टॉप से के बिलकुल सटिस्पाइड हूं अब बात करें इसकी बॉटम की है मैंने यह लाज साइज ओडर किया है क्यू अच्छा ही है नौट बैड क्यूंकि मैंने इस ब्रैंड के अल्रडी यूज की हुआ तो यह मटीरियल बिल्कुल सेम वैसे ही है तो मुझे लग रहा है कि यह चल जाएगा अराम से गर्मियों में मेरी गर्मियां अराम से अर्में निकल गाएगा है यह हमारा है नेक्ट यह यह प rigorous प्रार कररें ये बहुत सुंदर वाइन कलर बहुत सुंदर अपस मी बना रहे है और यह देख सकते हैं अप इम इस तरीके का हैं और मैं मैं मतीरियल से काफी जादा स linen के बिल्स देख सकते हैं इसमें दी हुई है ता कि आप अपना फोन, वोन, थोड़ा बहुत कैश अगर आप कुछ भी बाहर ग्रोसरी शॉपिंग के लिए या कुछ भी सब्जी रबजी खरीदने के लिए चा रहे हैं तो आप इसको कर सकते हैं फोकेट में डाल के आराम से एवन वॉक करने के लिए भ इस तरहे के लिए और मैं इसको भी तरन तरन दे सकते हूं यह कपड़ा बल्कुल से मैं अलरड़ी यूज कर रही हूं उन्ही नाइट वेर्स की तरह ही क्लोथ है उनमें हाँ बहुत जादा यूज करने के बाद उनमें हलके हलके से रौए निकलना शुरू हो गे थे बट मै यह मेरा जुनाइट सूथ ही मैंने मार्केट से बाय किया था इसको मैंने 800 रुपीज में बाय किया था यह एक्सल साइज था इसको मुझे ऑल्डर करवाना पड़ा था इसमें कोई साइड बॉकेट नहीं है और दिखने में कलर वाइस यह भी काफी सुन्दर है पर इसका मा प्रिंटेड लोवर है अलका से यह कॉंबिनेशन बनाने के लिए अगर आपके पास समर में वेर करने के लिए इस तरह के दो टीन नाइट सूथ हैं तो आपकी गर्मियां पूरी आराम से निकल जाएंगी और आपको टैनिंग की बिटंचन रहने की कोई ज़रूरत नहीं है तो आप इस तरह के से इनको फूल स्लीव को वेर कर सकते हैं और यह बहुत सादा गर्मी भी नहीं लगेगी आपको तो अगर आपको पसंद आए तो आप यह ले सकते हैं क्योंकि इसका वाश और जो मतीरिल की क्वालिटी है वो मैं पहले यूज कर रही हूं इसी ब्रैंड क अब यह दो अब इवेलेबल हैं अगर आप चाहें हाफ स्लीव में इसी तरह की लॉंग लेंथ में हैं तो इस वजह से मैं इसको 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 अब ब्रैंड के यूज कर रही हूं दोके पहन के बोखत लास्ट यह मैं बहुत यूज किया उनको तो यह काफी अच्छी ह मैंने बहुत सर्च किते पर नहीं मिले थे अब ये मुझे मिले हैं तो मैंने ये ले लिए और अगर आप तो अच्छा लगी तो आप ये बाय कर सकते हैं कुछ भी आपको इसमें लॉस नहीं होगा अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिए अभी आप देख सकते हैं इसकी डिटेलिंग किस तरीका कैस पर वर्क है और ये साथ ही मैं आप स्क्रीन पर देख पाएंगे इसका ट्राइओन बहुत सुंदर है ब इस प्राइस का फ्रेंज फॉर लार्ज साइज और साइज के कोडिंग इनके प्राइस जो है वो वेरी करते हैं 699 इस था हाइस प्राइस रेंज और इसकी स्टिचेज आप देख लीज एक दम फाइन स्टिचिंग है कहीं से भी कुछ भी खराब होने वाला ऐसे नहीं है कि चलते फिरते से स्टिचेज लगा दिये हों तो मेरे लिए ये डेल बहुत बैस्ट है क्योंकि 668 रुपीज में एक इतनी लेंथ भी जिसमें अच्छी मिल रहे हैं और यूनो स्टिच्ट बिलकुल हमें मिल रहा है और तो बहुत अच्छी डील है और इस वाले नाइट जो है वह पिछले वाले के कंपरेजन में थोड़ी से चोटी है जो कि मतलब पूरी अप्रूपीरेट साइज है मेरे लिए और इसकी बी स्टिचेज और जो ये पैटरन बना हुए बहुत अच्छे हैं कहीं से कुछ भी डिफेक्ट नहीं है कुछ भी खराबी नहीं है तो अ 600 अंडर 800 उसके उपर आने वाली है तो अगर आपको वीडियो देखना पसंद है इसी तरह की तो चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर याद रखेगा और वीडियो को शेयर और लाइक जरूर कर दीजिएगा थेंक्यू